एग्जाम्पल नंबर इलेवन में हमें दिया हुआ है एक क्यूब है जो कि एक्स एक्सिस को क्रॉस करते हुए कुछ ऐसे दे रखा हुआ है। ओके, इसमें हमें वैल्यूज़ दे रखी है। इलेक्ट ये जो क्यूब है वो एक इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा है जिसका वैल्यू है E X is equals to alpha X की पावर वन बाई टू। इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड का वाई और जेड कंपोनेंट जीरो है। इसका मतलब जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो कुछ इस तरीके से होगा एक्स डायरेक्शन में, लाइक दिस, ठीक है। तो बहुत सारी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस हम यहाँ पर बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर दो ही बना रहा हूँ। कुछ इस तरीके से एक्स डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड है। ओके, और इक्वेशन जो दे रखा है इलेक्ट्रिक फील्ड का वो अल्फा और एक्स की टर्म में दे रखा है, तो अल्फा का वैल्यू भी है अपने पास और जो ए का वैल्यू है वो भी हमें गिवन है। यहाँ पे जो डायग्राम में ए हमें दे रखे हैं ये वाले, इनका वैल्यू भी हमें दिया हुआ है। ओके, हमें बताना है फर्स्ट पार्ट क्या है, flux passing through the cube, इस क्यूब से कितना फ्लक्स पास होगा ये हमें बताना है। दूसरा, इसके अंदर चार्ज कितना एज्यूम हो सकता है या चार्ज कितना हो सकता है ये भी हमें बताना है। ओके, दो चीज़ें हमें बतानी है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं फ्लक्स की, जो कि मैं यहाँ पर फाइव से दिखा रहा हूँ। ओके, तो फाइव फ्लक्स यानी हमें अगर निकालना है तो हमें निकालना होगा, हमें पता होगा, पता है कि जो फ्लक्स है किसी भी प्लेन सरफेस से जितना number of electric field lines pass out होती हैं उसको हम फ्लक्स कहते हैं। और इलेक्ट्रिक फ्लक्स का फॉर्मूला होता है E dot A cos theta, ठीक है, सॉरी ई डॉट ए, और अगर इस फॉर्मूले को ओपन करेंगे तो ई ए कॉस थीटा हमारे पास बनेगा। तो अभी मैं ये देख लेता हूँ, देखिए ज़रा ध्यान से सुनना, इस क्यूब में देर आर सिक्स फेसेस, जिनमें आपको ये एक ये राइट वाला फेस दे दिख रहा है और एक ये लेफ्ट वाला फेस दिख रहा है, एक फ्रंट बैक अपर और डाउन वाला फेस दिख रहा है। तो अगर आप थोड़ा ध्यान से देखें, ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन है ये जो ऊपर वाले फेस को क्या करती है, टच करते हुए जाती है, क्रॉस करते हुए नहीं जाती। ये वाली लाइन भी इस इस फेस को, जो ये सामने वाला फेस है, ठीक है, इसको भी टच करते हुए जाती है, इसको टेंजेंट करते हुए जाती है, क्रॉस करते हुए नहीं जाती। सेम ऐसे ही जो रियर वाला है और ये जो डाउन वाला फेस है, इनको ये सब फील्ड लाइन जो होगी वो इनके पैरेलल है। तो इन फेसेस से, यानी चार जो फेसेस हैं, ऊपर वाला, ये नीचे वाला फेस, सामने वाला फेस और पीछे वाला फेस, इनसे कोई भी फ्लक्स नहीं बनेगा क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन इनको क्रॉस करती ही नहीं है। तो सिर्फ दो ही फेस बचे, राइट फेस और लेफ्ट फेस। तो इस क्यूब से जो टोटल फ्लक्स बनेगा वो इन दोनों फेसेस से ही बनेगा, यानी जो टोटल फ्लक्स बनेगा इस क्यूब से वो होगा flux passing through right face plus flux passing through through left face, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू क्या है, ई एक्स है, तो ई एक्स, और क्योंकि ये फेस और इस फेस का दोनों का जो एरिया होगा वो सेम होगा, तो इसलिए मैं ए से ही लिख रहा हूँ, E dot A right face के लिए, प्लस यहाँ पर आप इसको मेंशन कर सकते हो, and E dot A left face के लिए। ओके, नाउ तो आगे यहाँ पर फॉर्मूला ओपन करते हैं, तो ये हो जाएगा E X A cos theta. Okay, अभी देखिए जो राइट वाला फेस है उसका एरिया वेक्टर ये राइट डायरेक्शन में है और इलेक्ट्रिक फील्ड भी इधर ही है, दोनों क्या है सेम डायरेक्शन में है, तो एंगल होगा ज़ीरो।
Plus E X A cos, ये जो लेफ्ट वाला फेस है इसका जो एरिया वेक्टर है वो इधर की तरफ है लेफ्ट की साइड, और इलेक्ट्रिक फील्ड राइट में है, यानी इन दोनों के बीच एंगल कितना है 180 डिग्री, तो यहाँ पे आएगा कॉस 180, ठीक है। तो देखिए एक क्योंकि एरिया दोनों का जो लेफ्ट फेस है और राइट फेस है इन दोनों का जो एरिया होगा वो सेम होगा, तो एरिया आप कॉमन ले सकते हो। ई एक्स का वैल्यू यहाँ पर रखिए, ई एक्स का वैल्यू दे रखा है अल्फा इंटू एक्स की टर्म में। ये, ये देखिए यहाँ पे राइट फेस के लिए, इस राइट फेस के लिए जो एक्स का वैल्यू होगा वो कितना होगा, यहाँ से यहाँ तक ए है और यहाँ से यहाँ तक ए है, यानी टोटल कितना हो गया टू ए, और टू ए की पावर कितनी होगी बच्चों वन बाई टू, ओके। और कॉस जीरो का वैल्यू कितना हो गया वन, ए आपने बाहर ले ही लिया, प्लस ई एक्स यानी कि अल्फा एक्स, एक्स की पावर देखिए लेफ्ट फेस के लिए एक्स का वैल्यू कितना है ए है, तो यानी ए की पावर कितनी हो जाएगी one by two, cos one eighty का वैल्यू माइनस वन होता है बच्चों, ओके। तो आगे इसको सॉल्व करते हैं, ए अल्फा भी आप बाहर ले सकते हो common, two under root two हो जाएगा, ए की power one by two plus A की पावर वन बाई टू, देखिए माइनस प्लस माइनस हो जाएगा यहाँ पे की power one by two, okay. Now अभी यहाँ पर, यहाँ पर आप ए का वैल्यू रख सकते हो, ए का वैल्यू क्या होगा ए स्क्वायर, कैपिटल ए का वैल्यू, क्योंकि देखिए ये साइड आपको ए दे रखी है तो इसका एरिया क्या हो जाएगा ए इंटू ए यानी ए स्क्वायर। अल्फा का वैल्यू आपके पास है eight hundred, okay, under two, और यहाँ पे देखिए ए की power one by two common ले सकते हैं आप लोग, तो ले सकते हैं under root two minus one, ठीक है। तो हो जाएगा एट हंड्रेड इंटू देखिए ए की पावर टू और ए की पावर वन बाई टू, तो ऐड हो जाएगी two plus one by two under root two minus one, ठीक है। तो ये हो जाएगा एट हंड्रेड इंटू ए की पावर टू टू ज़ा four one five by two under root two minus one, ठीक है। तो ये मेरे पास फ्लक्स का वैल्यू रहेगा। अगर आप आगे इसको कैलकुलेट करना चाहते हो तो कर सकते हो, जैसे कि फाइव का वैल्यू इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा एट हंड्रेड इंटू ए का वैल्यू ज़ीरो पॉइंट वन दे रखा है, तो ज़ीरो पॉइंट वन की पावर फाइव बाई टू और ये हो जाएगा under root two minus one, ठीक है। तो ये मेरे पास आ जाएगा फ्लक्स का वैल्यू। ए का वैल्यू भी रख दें तो आएगा eight hundred into zero point one, A का वैल्यू ज़ीरो पॉइंट वन दे रखा है, फाइव बाई टू पावर हो जाएगी, अंडर रूट टू का value one point four one minus one हो जाएगा बच्चों। सो जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे बच्चों तो हमारे पास आ जाएगा one point zero five newton metre square per coulomb. This is the unit of flux. B part में हमें टोटल चार्ज बताना है enclosed by the this cube. तो टोटल चार्ज का वैल्यू हम निकाल सकते हैं गॉस लॉ से। We know that from Gauss law जो फ्लक्स पास आउट होता है किसी भी क्लोज सरफेस से वो one upon epsilon naught times होता है किसके, चार्ज के। तो चार्ज का वैल्यू क्या आ जाएगा, एप्सिलॉन नॉट को मैं इधर भेज दूंगा, तो फाइव का वैल्यू मेरे पास कितना है one point zero five into epsilon naught का वैल्यू कितना है eight point eight five into ten की पावर माइनस ट्वेल्व, ठीक है। तो जब आप इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास आएगा nine point two four into ten की पावर माइनस ट्वेल्व और यूनिट क्या होगी इसकी, कूलम। तो इस तरीके से हम कर सकते हैं इस एग्जाम्पल को। मिलेंगे नेक्स्ट एग्जाम्पल में। Thank you.